हलो फ्रेंट्स आज हम आए हैं एक पलाई फैक्टरी जो की नया सेटप अभी चल लाए है इसका हम डिटेल वीडियो फुल प्रासेस आपको दिखाने जा रहे हैं कैसे काम करता है यह है गुलू जो चिपकाने के लिए पलाई में लगाई जाती है वो मशीन है और पीछे पाजियों का आप पैनल देख रहे होंगे तो यहां पे बहुत तरह की मशीन हैं हम हर मशीन के पास जाएंगे और उन मशीनों का टिटेल वताएंगे यह आप देख रहे होंगे कि जो पलाई में लेयर लगती है पोर लगती है उसको सुखाने का काम होता है यहां डाल दिया आपको उसमें डाल दिया जाता है जिसमें दोनों तरफ से गुलू लग जाती है फिर लेयर बाई लेयर इसको लगा करके एक मशीन और है जिसको प्रेस कंप्रेसर मशीन बोलते हैं कंप्रेस किया जाता है यानि इसका दबाओ डाला जाता है जिससे वो आपस में पढ़िया से चिपक सके यह पावर प्लांट आप देख रहे होंगे यह गुलू प्लांट बनाए जाता है चिपकाने वाला तो इसमें इतनी तरह की मशीने हैं साइज की कटिंग होती है फिर फेस होता है जो उपरी लेयर होता है उसके बाद कोर होती है जो सुखाई जा रही है और फिर इसकी साइज कट करके उसके बाद फिनिशिंग सेक्शन में जाता है जहां फेस को रगड करिया आप देखिए प्रेस मशीन इसमें बहुत सारी पलाईया दिख रही होंगी दवी हुई है जो की अभी इसमें से निकलें जाएंगी यह है आपका फेस जो की पलाईय के दोनों तरफ प्लेन एकदम दिखाई देखता होगा आप देखते होंगे तो यह अलग आता है यह इंपोर्टेड होता है और इसको लगा करके प्रेस में डाल करके फिर इसको ऊपर लेयर रगड करके बराबर किया जाता है गरता है लेकिन बनाने का इसका सिस्टम बहुत ही टीपिकल होता है यह प्रेस मशीन है जो की काफी हीट होता है गरम होता है यहां पर आप बहुत देर खड़े नहीं हो सकते और सामने जो मशीन देख रहे हैं यह साइज कटिंग होती है प्रेस से निकल के जाता है जैसे 6 फुट बाई 4 फुट या 3.5 फिट बाई 7 फिट जो भी साइज निकलती है यहाँ पे सेट करके निकला जाता है देखिए एक नई पलाई जो कि अभी अभी बन करके तैयार हुई है और अभी ट्राइल प्रोडक्शन चला है इस फैक्टरी का कि हमारी क्वालिटी किस तरह से आ रही है और उसको फिर क्वालिटी टेस्ट होगा कि इसका क्वालिटी कैसा आ रहा है उसके बाद जो है यह मार्केट में बिकने के रिए जाएगी तो यहाँ पे इतने सारे आपके अपने अपने सेक्शन हैं जो की अपना अपना काम करते हैं यह पिलिंग मशीन है जो की लकड़ी से कोर निकालती है जिसको आप आमने दिखाया सुखाय जा रहा है बीच में होता है पलाई के यह कोर आपको इससे बनती है काफी हैवी मशीन होती है यह और उसके बा आपको दूसरा लेयर हो जाता है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए